पंचंगेट्स आखों से दूर नहीं हो जाती वो देखते ही रहती है थोड़ी देर में सब स्कूल पहांच जाते हैं राचना के बाद हेड मास्टर आकर एक घोशना करते हैं गुट मॉनिंग बच्चो गुट मॉनिंग सर आशा करता हूँ सभी लोग नए साल में नए रेजूलेशन्स बना लिये होंगे और पढ़ाई पर और अधिक ध्यान दे रहे होंगे इस साल हमने निर्धारित किया है कि हपते में एक बार आपकी एक स्पेशल क्लास लगाया करेंगे जिसमें देश की संस्कृती, धर्म और इतिहास के बारे में अलग से जानकारिया दी जाएगी मैं उमीद करता हूँ सभी बच्चे स्पेशल क्लास से बहुत कुछ नया और यूनिक सिखेंगे आप सभी इसके लिए तयार है ठीक है बुदवार को लाश्ट पिरियड इसी विशय का होगा अल दी बेस्ट हमीशा की तरह दिन भर अलग अलग विशयों की एक अक्षाय चलती है लेकिन सब बच्चों का ध्यान आखरी पिरियड पर होता है और अन्तता आखरी पिरियड आभी जाता है कैसे हैं सब बच्चे बहुत अच्छी सर जैसा कि हेट सर ने बताया था आज से हम एकदम नया सबजेक्ट पढ़ेंगे जिसमें हम हमारी खोई हुई सांस्कृतिक विरासत इतिहास और धर्म पर चर्चा करेंगे सबसे खास बात है उने इतिहास की बाते करेंगे जिसको लोग माइथुलोजी कह देते हैं जबकि सबके साक्षे उपलब्ध है ठेक है? ओकी सर आज हमारा पहला विशेय रहेगा नेलकंट वैसे तो सबको पता ही होगा कि शीव जी को हम देवो के देव महादेव कहते हैं उनकी लिंग के रूप में भी पूजा होती है और उनके बहुत से फोटोज भी देखे होंगे आपने उनमें सही उनका एक रूप है नेलकंट महादेव का जिसकी मैं चर्चा करूँगा तो आर यू एक्साइटेड? येस सर ठीक है मैं पावर पॉइंट शुरू कर देता हूँ जैसा कि आप फोटो में देख रहे हैं कंट मतलब गला शीव जी का गला नीला होता है बहुत सी फोटोज और वीडियोज में क्यूंकि उन्होंने विश पिया था ऐसा क्यूं और किसलिये हुआ आखिर शीव जी ने विश पिया ही क्यूं इसको हम आज कहानी के रूप में जानेंगे ओकी सर और टीचर कहानी बोलना शुरू कर देते हैं एक बार की बात है समुन्द्र मंथन चल रहा होता है देवता और असूर दूनों मिलकर शेशनाग को दूनों और से पकड़ कर समुन्द्र मंथन कर रहे होते हैं एक के बाद एक बहुत कुछ निकल रहा होता है उसमें वाउ लेकिन इसमें शेशनाग जी का क्या काम हम् आप लोगों के पास मिक्सर होता है जिससे सब घरों में मखन बनता है पहले मतनी हुआ करती थी जिसमें रस्सी लगा कर दही को या जिस भी सामान को मतना होता था मतना क्या होता है सर मतना एक प्रक्रिया है जिसमें से गोल घुमा कर दही से क्रीम ये जिसको लोग मखन बोलते हैं वो निकाला जाता है रिश्न भगवान यही मखन तो खाया करते थे उसको बनाने में बहुत महनत लगती थी उसी तरीके से समंद्र का भी मन्थन हो रहा था जिसमें से लक्षमी मैया भी निकली जिनकी हम दिवाली को पुजा करते हैं मतलब लक्षमी जी का बर्थ ऐसे हुआ था? हाँ, तभी तो लक्षमी जी की पुजा की जाती है दिवाली को खैर आज हम निल कंठ महादेव की कहानी को पूरा करेंगे समुंद्र मन्थन के समय उसमें से अमरित और विश भी निकला इस मन्थन में से बाकी जितनी भी चीजे निकली उसको तो देवताओ और आसुरों ने बाट लिया अमरित तो नहीं निकला, पहले विश निकला तो सब एक दूसरे का मोह ताक रहे थे अरे, कौन पिएगा इस विश को जब तक कोई विश को नहीं पिएगा अमरित नहीं निकलेगा अरे, इसको यदि जल्दी नहीं पिया गया तो फिर ये पूरी जगत में फैल जाएगा और सब नश्ट हो जाएगा किसमें है इतनी शमता जो इस विश को पीले चारों और हाहाकार मच गया क्या देवता, क्या दानव प्रिथवी लोग के मनुश्य जानवर तक इसके प्रभाव में आने लगे लगा सब मर जाएंगे इस हाहाकार को देखकर सभी देवताव और दानव ने शिव जी का वाहन किया हे महादेव आप आएं और इस विश का पान करके संपूर्ण जगत को बचाएं हे देवों की देव महादेव आप अपने नेत्रे खोल कर देखें सब कुछ नश्ट हो जाएगा शिव जी देखते हैं कि सब कुछ नश्ट हो रहा है वो अपने नेत्रे खोल कर आगे बढ़ते हैं वाओ फिर क्या हुआ सर फिर क्या सारा विश शिव जी ने अपने कंठों तक भर की रोग दिया उसको निकला नहीं मैं इस विश को पी रहा हूँ इसको पीने से सारा संसार बच जाएगा और ये कहते हुए शिव जी आगे बढ़कर संपूर्ण विश पान कर लेते हैं लेकिन कंठों की नीचे नहीं जाने दिया इस विश को जिससे उनके कंठ नीले पड़ गए उनको कुछ हुआ नहीं वो तो देवों के देव है उन्होंने तो धरा को संभाला हुआ है उन्होंने कंठों तक विश को रोक रखा लेकिन कब तक सर? कहते हैं साथ हजार साल तक उन्होंने इसको कंठों में रखकर तपस्या की जिससे इसकी गर्मी और प्रभाव शान थो जिसकी बज़े से उनके कंठ नीले पड़ गए और उनका नाम नील कंठ महादेव पड़ा वाव लेकिन ये तपस्या उन्होंने कहा की आप सबको जानकर खुशी होगी कि ये जगा रिशिकेस में ही है वहाँ पर इसका बहुत बड़ा मंदिर भी है हर साल सावन मास में वहाँ बहुत बड़ा मेला भी लगता है लाखों लोग कावड लेकर भी जाते हैं कावड मतलब? कावड मतलब छोटी मटकी जिसमें गंगा जल भरकर कंधो पर टांग कर नील कंठ महादेव को वो गंगा जल चढ़ाया जाता है आज भी? हाँ बच्चो आज भी जल चढ़ाकर उशनता को शांत किया जाता है साथी बेल पत्र भी चढ़ता है नील कंठ महादेव को शिब जी ने हमारे लिए इतना पेन लिया हाँ, उन्होंने सर्फ हम सब के प्रान बचाने के लिए सारे विश को खुद पिया सब बच्चे टालिया बजाने लगे तो सब को समझ आ गई पूरी कहानी मैं तो समझ आया निल कंठ का ये सर, मैं भी शिवलिंग पर चल चढ़ाऊंगा अब से हमेशा सर वेरी गूड, आज की क्लास में बच यही अगली क्लास में हम एक नई कहानी सुनेंगे अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो इन्हें लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें